हेलो गाइस, कैसे हैं आप सब लोग? Tarot एक्सपर्ट ट्रिपल सिक्स पे आपका बहुत बहुत स्वागत है। आज हम जो रीडिंग करेंगे गाइस वो एक खास रीडिंग है मेल पर्सन के बारे में, यानी कि आप किसी मेल पर्सन का नाम सोचिए, मैं बहुत सारी बातें आपको बताने वाली हूँ, ठीक है। तो चलिए गाइस चेक कर लेते हैं आपके लिए क्या रीडिंग आती है। तो मैं चाहूँगी टू सेकेंड्स आपको दूंगी, किसी मेल इंसान का नाम सोचिए, मेल पर्सन का, ठीक है। बॉस हो सकते हैं, कलीग हो सकते हैं, अजनबी हो सकते हैं, लव पार्टनर हो सकते हैं, ठीक है। आपके पड़ोस में रहते हैं, आपकी कॉलोनी में रहते हैं, ठीक है। कोई भी ऐसा इंसान अजनबी भी हो सकता है, उसके बारे में आप पूछिए, मैं बताने वाली हूँ बहुत सारी बातें। चलिए देखते हैं क्या आता है उसके लिए। ओके, कौन सी डेक चूज़ करूँ? ओके, चलिए आज ट्रेडिशनल टैरो ही चूज़ करते हैं। ओके, मैं बहुत सारी बातें आपके बा-, इस, इस इंसान के बारे में बताऊँगी, ठीक है। ऑल राइट, यूनिवर्स हमें गाइड कीजिएगा, एंजल डिवाइन गाइड कीजिएगा। ओके गाइज, रीडिंग में जाने से पहले छोटी सी जानकारी सुन लीजिए, ठीक है। अम, छोटी सी जानकारी, ठीक है, प्लीज़ सुन लीजिए, क्योंकि यहाँ पे स्किप मत कीजिएगा, क्योंकि आपके लिए फ़ायदा है उससे, ठीक है। अ, अगर आप फेसबुक चलाते हैं वहाँ पे मुझे फॉलो कीजिए, Tarot एक्सपर्ट ट्रिपल सिक्स के नाम से मेरी आईडी मिलेगी, ठीक है। वहाँ पे फॉलो करने से क्या होगा गाइस, कल से मैं वहाँ पे लाइव आऊँगी टू ओ क्लॉक, ठीक है, अराउंड टू ओ क्लॉक, ठीक है, मैं लाइव आया करूँगी। और जिस तरह से आप आज ये रीडिंग देख रहे हैं उसी तरह से एक रीडिंग करूँगी हर एक ज़ोडिएक साइन के अकॉर्डिंग, ठीक है। कल मैं एक्वेरियस के बारे में आपको बताने वाली हूँ, तो यस, अगर आपका साइन एक्वेरियस है तो आप जिनके बारे में पूछेंगे आपको पूरी जानकारी वहाँ पे मिलेगी, ठीक है। तो कल से मैं लाइव आऊँगी, मुझे ज्वाइन कीजिए फेसबुक पे, ठीक है। टैरो जैसे यूट्यूब पे भी मैं लाइव आया करूँगी, लेकिन थोड़े दिन बाद, ठीक है। थोड़ा सा टाइम का मैनेजमेंट अभी हो नहीं पा रहा है, इसलिए इसलिए आप मुझे फेसबुक पे लाइव ज्वाइन कर सकते हैं टू ओ क्लॉक टुमारो, ठीक है। यस, आप किसी भी इंसान के बारे में ज़ोडिएक साइन, यानी कल मैंने एक्वेरियस लिया है तो नेक्स्ट टाइम क्या लूँगी मैं आपको बता दूँगी, ठीक है। तो आप मुझे मुझे वहाँ पे आके ज्वाइन कर सकते हैं, ठीक है। ये छोटी सी जानकारी। इवन पर्सनल रीडिंग के लिए आप कॉल मत कीजिएगा गाइस, बहुत परेशानी होती है, प्लीज़ कॉल मत कीजिए, आप मैसेज कीजिए, जानकारी आपको मतलब व्हाट्सअप नंबर आपको स्क्रीन पे आ रहा होगा या थंबनेल पे मिलेगा, ठीक है। मेरी वीडियोज़ जहाँ पे स्टार्ट होती हैं वहाँ पे मिलेगा, ठीक है। वहाँ पे मुझे मैसेज कीजिएगा, सारी जानकारी मिल जाएगी। बहुत ही अफोर्डेबल चार्जेस हैं, ठीक है, कहीं सोचने की ज़रूरत नहीं है गाइज, डिटेल रीडिंग करती हूँ, ठीक है। ऑलराइट, चलिए स्टार्ट करते हैं गाइज। आज हम देखेंगे किसी मेल पर्सन का नाम सोचिए आप, ठीक है, उसके बारे में बहुत सारी बातें बताने वाली हूँ। तो सबसे पहले ये देखेंगे कि इंसान आपसे जो रिश्ते में, मतलब आपके रिश्ते के बारे में क्या सोचता है ये इंसान, जिनके बारे में मेरे व्यूअर्स ने सोचा है नाम, कोई कोई मेल पर्सन, ये मेल पर्सन मेरे व्यूअर्स को रिश्ते में क्या सोचा है, मेरे व्यूअर्स के रिश्ते में, ये चाहे कोई भी हो, आप आपसे रिश्ता इनका कुछ भी हो, ये व्यूअर्स व्यूअर्स के बारे में रिश्ते में क्या सोच रहे हैं, रिश्ते के बारे में क्या सोच रहे हैं। ऑलराइट, एक card, okay, four of pentacles है, ऑलराइट, मैं अभी क्लैरिफाई करूँगी इसको, ठीक है। मैं बहुत डिटेल में बताने वाली हूँ आज आपको, ठीक है। मेल पर्सन जो है, ये मेल पर्सन आपके बारे में क्या सोचते हैं? Alright, knight of swords, okay okay okay. आपके लिए इस इंसान की फीलिंग्स क्या हैं? इस इंसान की फीलिंग्स आपके लिए क्या है? ये जिनका नाम आप सोच रहे हो उनकी फीलिंग्स, द वर्ल्ड, ओके. ये जंप होके आए थे तो हम इस कार्ड को ले लेंगे, ओके। ये आपसे चाहते क्या हैं? ये इंसान आपको लेकर चाहते क्या हैं? आपसे चाहते क्या हैं एक्चुअली? आपसे चाहते क्या हैं? एट ऑफ कप्स, ओके। आपके लिए इनके इरादे क्या हैं? क्या इरादे हैं आपके लिए? पेज ऑफ पेंटिकल्स और बॉटम वाला card eight of swords. Actually ये जो इंसान है अपने आप को रोक रहा है किसी कारण से, ठीक है। कारण हमको मालूम नहीं है, लेकिन हाँ ये इंसान अपने आप को रोकता है आपके लिए, ठीक है। कुछ ना कुछ मतलब अपने आप को करने से या कुछ एक्शन लेने से रोकता है, ठीक है। आई होप कि आपको सारे कार्ड दिखाई दे रहे हैं, ओके, ठीक है। तो सबसे पहले एक्सप्लेन ये करूँगी कि ये इंसान या तो टॉरस हो सकता है, ठीक है, टॉरस, विर्गो, कैप्रिकॉर्न, यानी अर्थ साइन बहुत प्रोमिनेंट है, ठीक है, लेकिन फिर भी कुछ भी साइन हो सकता है। जेमिनाई, लिब्रा, एक्वेरियस भी हो सकते हैं। स्टार साइन पे मत जाइएगा, ठीक है। यहाँ पे टॉरस और एक्वेरियस बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग लग रहे हैं, किसी का साइन हो सकता है जिनके बारे में आप सोच रहे हैं, लेकिन स्टार साइन पे मत जाइएगा, कुछ भी हो सकता है। यहाँ पे देखिए, सबसे पहले मैं बताना चाहूँगी आपको, ये इंसान जो आपके साथ रिश्ता है उसमें क्या सोचता है। ये इंसान ये सोचता है कि आपको कुछ नहीं बताएं, ठीक है। ये इंसान एक्चुअली जो भी है, इनसे जो भी आपका रिश्ता है, ये रिश्ते में आपको कुछ नहीं बताना चाहते हैं, क्योंकि पता नहीं क्या समझ में आता है इनको। ये जो है सारी बातें अपने अंदर ही रखना चाहते हैं, कुछ भी बताना नहीं चाहते और कुछ भी बोलना नहीं चाहते आपको भी, ठीक है। ये जिनके बारे में आप पूछना चाहते हैं, ये इंसान आपसे बिल्कुल अभी कनेक्ट नहीं होना चाहता, ठीक है। यहाँ पे देखिए आपको कैसे दिख रहा है कि आप एक्शन में हो, ठीक है, आप कोई प्लानिंग कर रहे हो, आपके मन में कुछ ना कुछ, जैसे कहते हैं ना, आ, किसी चीज़ की प्लानिंग चल रही है। अब ये चीज़ें मैं बताऊँगी क्या प्लानिंग हो सकती है, मतलब हम पॉसिबिलिटीज़ हैं, कार्ड्स जो है पॉसिबिलिटीज़ बताते हैं, ठीक है। ये आपका जैसे कहते हैं ना बिल्कुल जैसे मैच होगी हंड्रेड परसेंट, ये चीज़ें नहीं होती, लेकिन कहीं ना कहीं ये जो रीडिंग्स जो हम करते हैं ना वो आपको जैसे कहते हैं ना पॉसिबिलिटीज़ तो बताएगी और एक तरह से हिंट बताएगी, ठीक है। जो मतलब जैसे भविष्य के बारे में हम किसी के बारे में हिंट हिंट भी पता लग जाए तो हमको बहुत ज़्यादा मदद होती है, यानी कि भविष्य के बारे में हिंट पता चले तो बहुत अच्छी बात होती है। तो ये मुझे यहाँ पे दिखाई दे रहा है, ये इंसान आपके बारे में ऐसा सोच रहा है कि आप जो है कुछ प्लानिंग कर रहे हो, एक्शन लेना चाहते हो, शुरुआत करना चाहते हो, आप इसी शुरुआत की प्लानिंग कर रहे हो, ठीक है। ये आपके लिए फील फीलिंग्स इस इंसान की क्या है?
ये इंसान जो है आपसे एक नया साइकिल शुरू करना चाहता है, पर उससे पहले एक साइकिल पूरा होना चाहिए इनका, ठीक है। कंडीशन है यानी कि आपके साथ आने में या फिर आपके साथ एक नया साइकिल शुरू करने से पहले कुछ एंडिंग्स होनी है, ठीक है। कुछ पुराना साइकिल ख़त्म होना चाहिए, ठीक है। या फिर आपके साथ ही कुछ जैसे मनमुटाव है तो वो साइकिल पुराना ख़त्म होना चाहिए, ठीक है। इस तरह से आप देखिएगा आपसे कहाँ मैच हो रही है। ये इंसान आपसे क्या चाहता है कि आप निराश ना हो, आप निराश ना हो, आप दुखी ना हो किसी बात को लेकर, ठीक है। क्योंकि ये जो है अभी बता नहीं रहे, लेकिन आने वाले टाइम में ये डेफिनेटली आपको कुछ बताएंगे। क्यों मैं बोल रही हूँ? क्योंकि इनके इरादे देखिए, इनके इरादे यानी कि इनके जो इंटेंशन है आपके लिए ये है कि आपको जैसे कहते हैं ना एक स्टेबल ऑफ़र करना चाहते हैं। या तो ये जॉब का ऑफ़र हो सकता है, या फिर आपको कनेक्ट करने का एक साधन हो सकता है, या फिर आपको अप्रोच करने वाला चीज़ हो सकती है। आप अपनी परिस्थितियों में देखते हैं ये डेफिनेटली आपको अप्रोच करना चाहते हैं, या किसी भी वे में, यानी कि कोई जैसे कहते हैं ना बहाना ढूंढ कर भी आपको अप्रोच हो सकता है, या कि आपकी मदद के लिए कोई जैसे आपको जॉब ऑफ़र दे दे या फिर कुछ ऐसा ऑफ़र दे दे, ठीक है। तो इस तरह से मतलब ये आपको अप्रोच करना चाहता है, इसलिए आप निराश ना हो, आप जैसे कहते हैं ना अपनी ज़िंदगी में उदास हो, अकेले हो, तो ऐसा मत समझो, आपसे ही चाहता है, ठीक है। चलिए क्लैरिफाई करते हैं these cards को। यूनिवर्स हमें गाइड कीजिएगा, एंजल डिवाइन गाइड कीजिएगा हमें, एंजल डिवाइन गाइड कीजिएगा हमें। ये इंसान कुछ बताना क्यों नहीं चाहता रिश्ते में? यूनिवर्स हमें बताइए। दिल में फीलिंग्स क्यों छुपा रहा है? रिश्ते को लेकर बताना क्यों नहीं चाहता कुछ? चलिए देखते हैं, क्लैरिफाई करते हैं इस कार्ड को। क्योंकि नंबर 19 है, क्योंकि आपके साथ फ्लेक्सिबल होकर रहना चाहता है, यानी कि जिस तरह से मुड़ जाओगे उस तरह से रिलेशनशिप मोड़ देगा, ठीक है। इसलिए अभी ये जैसे ऐसे कहते हैं ना बहुत ज़्यादा सीरियस आपके लिए नज़र नहीं आ रहा, ठीक है। इसलिए अभी ये बताना नहीं चाहता, फ्लेक्सिबल होकर रहना चाहता है। जिस तरह से स्थितियाँ मुड़ेगी उस तरह से अपने आप को फ्लेक्सिबल बना के रखना चाहता है। नाइट ऑफ सॉर्ड्स क्यों है? आपके बारे में क्या सोच रहे हैं ये इंसान जो है, आपके बारे में क्या सोचता है? एंजल डिवाइन गाइड कीजिएगा हमें। जिसका नाम ये सोच रहे हैं मेरे व्यूअर्स, ये मेरे व्यूअर्स के बारे में क्या सोच रहे हैं? ओके, एक कार्ड जंप होके आया है, ये वाला, नो प्लेस लाइक होम। देखिए मुझे ऐसा लगता है कि ये इंसान जैसे कहते हैं ना कि आपको इस तरह सोच रहे हैं कि आपके अलावा कोई और इनकी परिस्थितियों में फ़िट नहीं हो सकता, ठीक है। आप परफेक्ट पार्टनर हो, आप इनके लिए बिल्कुल फिट हो, ठीक है। कोई भी परिस्थितियाँ इनकी आपकी ऐसी हैं जो कि मेल खाती हैं, ठीक है। तो आप इनके साथ बिल्कुल फिट होने वाले इंसान हो, ठीक है। इस तरह से ये आपके लिए सोच रहा है। नो प्लेस लाइक होम यानी कि आप जैसा कोई नहीं, ठीक है। आप इनकी परिस्थितियों में बिल्कुल फिट बैठते हो, ठीक है, परफेक्ट पार्टनर की जैसे, ठीक है। इस तरह से आपके लिए सोच रहा है कि आप यानी कि आपके लिए क्या सोच रहा है, आप कोई प्लानिंग कर रहे हो, आप जैसे कहते हैं ना परफेक्ट पार्टनर समझते हो, आप जैसे कहते हैं ना इनको इनके लिए जैसे रेडी हो, आप इनको जैसे सोच रहे हो कि यस इनके जैसा इंसान यानी कि जो जिनके बारे में आप पूछ रहे हैं ना वो एक्चुअली मैंने शायद गलत बताया यहाँ पे। देखिए ये इंसान आपके बारे में क्या सोचता है।
ये इंसान आपके बारे में यही सोचता है कि एक तो आप परफेक्ट हो और आपके बारे में यही सोचता है कि आप भी अपने परफेक्ट पार्टनर को ढूंढ रहे हो। इस तरह से मैं यहाँ पे कहूँगी, ठीक है। आप कुछ प्लानिंग कर रहे हो, आप जैसे कहते हैं ना जो आपकी स्थिति में फिट होता है उस इंसान को ढूंढ रहे हो आप, इस तरह से, ठीक है। द वर्ल्ड का कार्ड क्यों है? ये आपके साथ फीलिंग्स क्या है इनकी, क्या फीलिंग्स है आपके लिए? द वर्ल्ड कार्ड को क्लैरिफाई कीजिए। बहुत सारे कार्ड थे। यूनिवर्स हमें गाइड कीजिएगा, एंजल डिवाइन गाइड कीजिएगा। फीलिंग्स क्या हैं? द वर्ल्ड कार्ड क्लैरिफाई कीजिए। फीलिंग्स क्या है इस इंसान की? Okay, a change in the wind. ये अपने आप को आने वाले किसी तूफ़ान के लिए रेडी करना चाहते हैं, ठीक है। इनको पता है कि आने वाला तूफ़ान, यानी कि एक साइकिल ख़त्म करेंगे तो तूफ़ान आएगा, ठीक है। दूसरा साइकिल शुरू करने के लिए भी तूफ़ान आएगा। तो इनको जैसे अपने आप को कोई रेडी कर रहा है आने वाली किसी सिचुएशन के लिए फेस करने के लिए, या फिर कुछ आने वाला तूफ़ान है उसको फेस करने के लिए कोई अपने आप को रेडी करना चाहता है, क्योंकि इनको पता है कि आपसे एक साइकिल शुरू होगा तो तूफ़ान आएगा, ठीक है। यहाँ पर ऐसा लगता है कि आप कोई सोलमेट वगैरह मानते हैं, ठीक है। यहाँ पे आपसे चाहते क्या हैं? एट ऑफ कप्स की एनर्जी को क्लैरिफाई कीजिए। आपसे इंसान चाहते क्या हैं? ऑल राइट, ये जो मेल पर्सन है आपसे चाहते क्या हैं? ओके, गो द डिस्टेंस. मुझे ऐसा लगता है ये आपको मैनिफेस्ट कर रहे हैं। आपसे जो जो दूरियां बन गई है, जो गैप बन गया आप दोनों में, उसको कम करना चाहते हैं, क्योंकि जैसे कहते हैं ना, ये कहीं कोई स्थिति सी परिस्थिति से वॉकआउट हो जाना चाहते हैं। यहाँ पे देखिए कार्ड क्या है, टाइम टू गो, यानी कि कोई इनका इंसान या कोई रिश्ता ऐसा है जहाँ से वॉकआउट करें। जैसे कि वर्ल्ड कार्ड हमें बताता है कोई एक न, पुराना साइकिल ख़त्म करके नया साइकिल शुरू करना, यानी कि नए से पहले एक पुराना कट ऑफ होना चाहिए, ठीक है। इस तरह से एनर्जी आ रही है, यानी कि कहीं से कहीं से ही निकल रहे हैं, कोई रिलेशनशिप है या कोई कोई है इनकी ज़िंदगी में जिससे निकल कर आपको अप्रोच कर रहे हैं, ठीक है। तो आपसे ही चाहते यही हैं कि गो द डिस्टेंस, आप इस गैप को ख़त्म करो इस तरह से, ठीक है। आप जो दूरियां बनी हुई है उस गैप को ख़त्म करो, निराशा से बाहर आओ, ठीक है, इस तरह से चाहते हैं। चलिए देखते हैं थ्री ऑफ पेंटिकल्स क्यों है, सॉरी एस ऑफ पेंटिकल्स क्यों है, इनके इरादे आपके लिए क्या है? क्लैरिफाई एस ऑफ पेंटिकल्स, इरादे क्या हैं, चलिए देखते हैं। वाओ गाइस, ये इरादे यही हैं। नंबर 52 का कार्ड है यहाँ पे, मेंडिंग, ठीक है। आपसे दोस्ती को उम्र भर निभाना चाहते हैं, आपके साथ जैसे टाइम टू गो फिर से आ गया, ठीक है। इनकी एनर्जी ऐसी है कि कहीं ना कहीं कोई सिचुएशन ऐसी है इनकी ज़िंदगी में जहाँ से वॉकआउट कर रहे हैं, ठीक है, मूव ऑन कर रहे हैं, या फिर जैसे कहते हैं किसी को छोड़कर आपके साथ आना चाहते हैं, तो आपके साथ चीज़ें मैंड होनी चाहिए पहले, ठीक है। तो आपके साथ जो भी मनमुटाव है, जो भी रिलेशनशिप है, उसको सही करके लॉन्ग टर्म तक आपके साथ रहना चाहते हैं, ठीक है। तो ये एनर्जी मुझे यहाँ पे दिखाई दे रही है। एक कार्ड और लूँगी, इनके हार्ट स्पेस में आपके लिए क्या है, ठीक है। चलिए देखते हैं दिल से आपको क्या बताना चाहते हैं या क्या कहना चाहते हैं। यूनिवर्स हमें गाइड कीजिएगा। दिल से मेरे व्यूअर्स को क्या बताना चाहते हैं, ये जो अजनबी है या कोई भी है। तो दो कार्ड जंप होके आए, लेकिन अभी नहीं लूँगी, फिर से देखते हैं। एक कार्ड दीजिए यूनिवर्स, क्या कहना चाहते हैं मेरे व्यूअर्स को, दिल से क्या बोलना चाहते हैं।
ओके, ये टू कार्ड्स मेरे पास आए हैं। तो सबसे पहला कार्ड है ये वाला, it is important right now to take a step back, यानी कि ये अभी मतलब कुछ नहीं करना चाहते, इसका मतलब ये हुआ to take a step back and spend some time alone, यानी कि ये सोच रहे हैं कि अभी थोड़ा सा पीछे हट के दो कदम पीछे हटो और अलोन रहकर सोचो, ठीक है, थोड़ा सा टाइम अकेले बिताओ, ठीक है। Instead of placing your focus on another now is the time to give to yourself, यानी कि इन ये समझो कि किसी और चीज़ पे फोकस करने से अच्छा है कि अपने दो टू स्टेप बैक लेकर अपने आप पे ध्यान दो, ठीक है। तो यानी कि ये जो है अभी कुछ नहीं करना चाहते, जैसे कि मैंने अभी बोला आपको कि ये इंसान अभी आपको बताना नहीं चाहता रिलेशनशिप में क्या सोच रहा है क्या नहीं सोच रहा है, लेकिन जो भी है अभी ये टू स्टेप बैक जा रहा है और रेस्ट की पोजीशन पे अभी कुछ नहीं करना चाहता है, कोई ना कोई ऐसी बात है जो आपको पता नहीं। दूसरी बात ये क्या कहता है, सेक्सुअल यूनियन, ठीक है, honour the place in one another where you are one internal soul, for there you find, for there you will find true bliss, ठीक है। यानी कि अगर ये जैसे कहते हैं ना आपसे सेक्सुअली अट्रैक्शन है और डेफिनेटली मतलब ये इस चीज़ को ऑनरेबली स्वीकार करना चाहते हैं, ठीक है, यानी कि सम्मान देके आपसे ये मांगना चाहते हैं। तो ये चीज़ें जो है बिल्कुल आपसे शायद कहते नहीं होंगे, लेकिन इनके दिल में आपके लिए अट्रैक्शन है, आपके लिए सेक्सुअल यूनियन है, सेक्सुअल डिज़ायर्स है, ठीक है, इस तरह से आपके लिए अट्रैक्शन बहुत है इस इंसान का। तो ये डेफिनेटली जैसे कहते हैं ना अभी टू स्टेप बैक जाके आपके लिए सिर्फ और सिर्फ सोचना चाहते हैं अकेले में रह के कि क्या ये मैं सही कर रहा हूँ, क्या मेरी थिंकिंग सही है, ठीक है। ये इरादे यही हैं कि आपके साथ जो चीज़ें हैं वो आगे बढ़े, इसलिए चीज़ों को मेंड करके आगे बढ़ना चाहते हैं। तो ये आज की रीडिंग थी, आपको कुछ भी समझ आया, कुछ भी पसंद आया ज़रूर बताइएगा, लेकिन जाते जाते मैं इनके थोड़े से मैसेज ज़रूर लूँगी, ठीक है। चलिए आपसे और क्या कहना चाहते हैं। हमने इनके हार्ट प्लेस की बात देख ली है, ठीक है, हार्ट में जो बातें थी। अभी आपसे क्या कहना चाहते हैं, मैं फाइव कार्ड्स लूँगी ओनली, ठीक है। देखिए सबसे पहली बात है, I see a happy family with you, यानी कि ये आपके साथ हैप्पी फैमिली बनाने की सोच रहे हैं, ठीक है। देखिए सबसे मैच नहीं होगी, जनरल रीडिंग है, ठीक है। If I can't have you in my life I don't want anyone else, यानी कि अगर आपको ये नहीं पा पाए तो कोई और भी ज़रूरत नहीं है इनको, ठीक है। मेरा मेरा दिल तेरे लिए, अच्छा ये सॉन्ग है गाइस, मेरा दिल तेरे लिए धड़कता है, ये मेल पर्सन है लेकिन फिर भी ये सॉन्ग आपके लिए आया तो आप देख लीजिएगा, ठीक है। मैनिफेस्टेशन, यानी कि मैंने अभी बोला ये आपको मैनिफेस्ट कर रहे हैं, ठीक है। चलिए और देखते हैं एक और card. When I see your name I feel smiling you, यानी कि ये जब भी आपका नाम देखते हैं कहीं पर भी, ठीक है, इनको स्माइल आ जाती है, ठीक है। तो ये आज की रीडिंग थी गाइज, नेक्स्ट रीडिंग में ज़रूर मिलती हूँ, तब तक के लिए मेरा वेट कीजिएगा। फेसबुक पे कल लाइव मुझे देख सकते हैं आप, ठीक है, वहाँ पे मैं रीडिंग करूँगी फेस टू फेस, ठीक है, यानी कि लाइव आके आपके लिए वीडियो करूँगी, ठीक है, रीडिंग करूँगी। Bye bye guys.